तो वैसे यहाँ पर ये रहा दोस्तों मेरे पास Samsung Galaxy A13 smartphone. आपको मैं इसी स्मार्टफोन की इसी वीडियो में साठ से ज़्यादा tips and tricks interesting awesome features आपको बताऊंगा। आप इस वीडियो को एंड तक देखकर बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑसम कमाल धमाल तरीके से अपने स्मार्टफोन को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि फीचर्स ही आपको कुछ इस तरह से बताया हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लाइक कर देना इस वीडियो को, और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। सबसे पहले फीचर की बात करने के लिए दोस्तों, आप इस फोन में स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन पर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करेंगे, स्क्रीनशॉट लग जाता है। इसके अलावा आप यहाँ पर दो दो एप्लीकेशंस को एक ही फोन में और एक ही वक्त में एक ही स्क्रीन में यूज़ करना चाहते हैं तो एक एप्लीकेशन ओपन करके आप यहाँ पर मेनू बटन के ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर इस तरह से मेनू बटन पर क्लिक करने के बाद उस ऐप के आइकन के ऊपर यहाँ पर लॉन्ग टैप करना है। लॉन्ग टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखता होगा open in split screen view, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आएगा। आप यहाँ पर दूसरा कोई भी एप्लीकेशन ओपन करके कुछ इस तरह से दो दो एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं, और ऊपर वाला ऐप नीचे, नीचे वाला ऊपर, आप ये भी कर सकते हैं। ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से, और इसको इस तरह से इसको नीचे छोड़ेंगे ये चला जाता है दोस्तों। अब यहाँ पर और फीचर की बात करते हैं। यहाँ पर अब मान लो आप दो एप्लीकेशंस के बीच में काम कर रहे हैं, एक एप्लीकेशन ये है और एग्जांपल दूसरा एप्लीकेशन ये है, तो आपको उस पहले वाले एप्लीकेशन में जाने के लिए इस मेनू बटन पर डबल क्लिक करना है। इस एप्लीकेशन में आप आ जाते हैं, वापस से डबल क्लिक करेंगे तो इस एप्लीकेशन में आप आ जाते हैं। और फीचर की बात करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर आना है अभी setting में। setting में आने के बाद यहाँ पर आपको दिखता होगा डिस्प्ले, आपको डिस्प्ले setting में आना है। यहाँ पर लाइट है, आपको कर लेना है डार्क। आप डार्क करेंगे तो आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा स्क्रीन का, और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है। मैं थोड़ी देर के लिए इसको ऑफ करता हूँ, तो आप इसको एनी टाइम यूज़ करना दोस्तों, आपकी आंख सेफ रहेंगे। इसके अलावा यहाँ पर नीचे आने के बाद यहाँ पर एडेप्टिव ब्राइटनेस, आप इस setting को ऑन करेंगे तो जैसे आप धूप में जाते हैं तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस ज़्यादा होता है, और आप अंधेरे में जाते हैं तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस कम होता है। अपनी लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से ये ब्राइटनेस कम ज़्यादा होते रहता है। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों आई कंफर्ट, आप इस setting को ऑन करेंगे तो डिस्प्ले का कलर कुछ इस तरह से हो जाएगा। आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर इसकी कैपेसिटी को बढ़ा भी सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। आप कुछ भी पढ़ रहे हैं या ब्राउजिंग अगर आप कर रहे हैं तो इसको यूज़ कर सकते हैं, आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पर बैक आने के बाद इसी डिस्प्ले setting में यहाँ पर दिखता होगा फॉन्ट साइज एंड स्टाइल, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर देख सकते हैं फॉन्ट स्टाइल, आप यहाँ पर इतने स्टाइल्स मिलते हैं फॉन्ट्स के, और भी स्टाइलिश वाले और भी आपको फॉन्ट्स चाहिए तो डाउन फॉन्ट्स पर क्लिक करके और भी डाउन करके आप रख सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर बोल्ड फॉन्ट्स, आप इसको ऑन करके ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपकी बोल्ड हो जाएंगे फॉन्ट्स, इसको यूज़ करना चाहे कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर फॉन्ट के साइज को आप बड़ा कर सकते हैं। अभी देख सकते हैं यहाँ पर फॉन्ट इतने हैं ना, आप इसको बड़ा करेंगे तो ये देख सकते हैं अभी कितने बड़े हो जाएंगे फॉन्ट्स। अगर आपकी आंख कमजोर है, आपको ठीक से नहीं दिखता है, तो यहाँ से आप अपने फॉन्ट्स को बड़े करके यूज़ कर सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर और स्क्रीन जूम, इस setting में आना है, ये back button, home button, menu button, और इसके अलावा यहाँ पर जो नोटिफिकेशन पैनल में जो आइकन्स हैं इसको आप बड़ा करना चाहते हैं तो यहाँ पर स्क्रीन जूम को यहाँ पर बड़ा कर सकते हैं। देख सकते हैं बटन अभी बड़े हो गए। और इसके अलावा यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में जो आइकन है ना ये भी बड़े हो चुके हैं दोस्तों। बैक आते हैं, इसके अलावा आपके यहाँ पर दिखता होगा स्क्रीन टाइम आउट है, यहाँ से आप मैक्सिमम तीस मिनट तक कर सकते हैं। आपने यहाँ पर कर लिया दोस्तों, एक मिनट आपने कर लिया तो फोन को यूज़ करना आपने बंद कर दिया है तो एक मिनट के बाद में ऑटोमेटिक डिस्प्ले ऑफ हो जाता है। बैक आते हैं और आपके यहाँ पर दिखता होगा और नेविगेशन बार है, आपको इस setting में आना है। ये back button, home button, menu button को आप हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ पर स्वाइप जेस्चर पर हम क्लिक करेंगे, ये back button, home button, menu button hide हो जाएंगे। आपको बैक आना तो इस साइड से आप बैक आ सकते हैं, इस साइड से भी आप बैक आ सकते हैं। होम बटन ये रहा दोस्तों, इस तरह से इतना कर लेना, होम बटन क्लिक हो जाएगा। रिसेंट टास्क रिमूव करने के लिए नीचे से लॉन्ग टैप करके आप इस तरह से रिसेंट टास्क को भी रिमूव कर सकते हैं। और फीचर की बात करने के लिए इस फोन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करके हम आएंगे settings में और यहाँ पर आपको दिखता होगा ब्लॉक नंबर्स, आपको इस setting में आना है। यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो जो नंबर आपके फोन में सेव नहीं है उन नंबर से आपको कॉल ही नहीं आएगा। ये खास करके लेडीज़ के लिए यूजफुल फीचर हो सकता है क्योंकि उनको न्यू न्यू नंबर से बहुत सारे कॉल आते हैं ना, तो वो क्या करें, इस setting को ऑन करें। इसके अलावा यहाँ पर कोई भी नंबर को ब्लैक लिस्ट में आप डालना चाहते हैं, यहाँ पर ऐड फोन नंबर पर क्लिक करके यहाँ पर जो भी नंबर आप डायल करके यहाँ पर प्लस पर क्लिक करेंगे वो नंबर ब्लैक लिस्ट में पड़ जाएगा। वापस से निकालने के लिए माइनस पर क्लिक करके आप निकाल भी सकते हैं दोस्तों। तो चलिए इसके अलावा यहाँ पर और बैक आने के बाद आपको यहाँ पर दिखता होगा और रिकॉर्ड कॉल्स, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर ऑटो रिकॉर्ड कॉल्स को ऑन करेंगे तो कंफर्म करेंगे तो ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा। आपको जो भी कॉल आते हैं रिकॉर्डिंग होगा। बैक आते हैं, यहाँ पर आपको दिखता होगा कॉल बैकग्राउंड, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर बैकग्राउंड पर आप क्लिक करके आपको यहाँ पर चार बैकग्राउंड मिलते हैं, जो बैकग्राउंड आपको अच्छा लगता है उसको आप अप्लाई कर सकते हैं। ये आपको अच्छा लगता है तो यहाँ पर हम सेट एज कॉल बैकग्राउंड करेंगे तो यही कॉल बैकग्राउंड है ना दोस्तों लग जाएगा, मतलब कॉल आने के बाद इसी तरह आता है दोस्तों। इसके बाद यहाँ पर आपको दिखता होगा बैक आने के बाद में कॉल अलर्ट्स एंड रिंगटोन, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर इन दोनों settings को ऑन करना दोस्तों। ये क्या है, अब मान लो आप किसी को कॉल कर दें तो जैसे वो कॉल रिसीव कर लेता है और आप कॉल पर बात करें, जैसे कॉल कट हो जाता है, इन दोनों केसेस में आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट करता है। और इसी setting में और नीचे आने के बाद यहाँ पर है वाइब्रेटेबल रिंगिंग, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको कॉल आता है तो आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी करता है। इसके बाद में यहाँ पर है play sound for keypad taps, मतलब आप इसको ऑन करेंगे तो आप टाइपिंग वगैरह कर रहे हैं तो साउंड आना चाहिए तो इस setting को ऑन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है वाइब्रेट फॉर कीपैड टैप्स, मतलब इसको ऑन करेंगे तो आप टाइपिंग वगैरह कर रहे हैं तो आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट करता है दोस्तों। बैक आते हैं, आपको यहाँ पर दिखता होगा आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल्स, आपको इस setting में आना है। इस setting को ऑन करके यहाँ पर इसको भी ऑन कर लेना है। बीच में एक बार क्लिक करके यहाँ पर आप टेन सेकंड्स भी कर सकते हैं। आपने टेन सेकंड्स कर लिया तो ब्लूटूथ कनेक्ट है तो आपको कॉल आता है तो दस सेकंड्स के बाद में ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाता है दोस्तों। बैक आते हैं यहाँ पर और press volume up to answer call, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको कॉल आता है, आप वॉल्यूम प्लस बटन पर क्लिक करेंगे तो कॉल रिसीव हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर है press side key to end calls, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको कॉल आता है, मतलब आप कॉल पर बात कर रहे हैं तो पावर बटन पर आप क्लिक करेंगे तो कॉल कट हो जाता है। बैक आने के बाद यहाँ पर और call display will using apps, मतलब यहाँ पर आप कोई भी एप्लीकेशन वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो आपको कॉल आता है तो यहाँ पर आप फुल स्क्रीन करेंगे तो पूरे स्क्रीन पर ही आपको कॉल आएगा। आप यहाँ पर करेंगे स्मॉल पॉपअप तो इतना पॉपअप आएगा उसी में कॉल आता है, और मिनी पॉपअप करेंगे तो इतना छोटा सा पॉपअप आएगा उसी में आप कॉल को रिसीव कर सकते हैं या तो आप काट भी सकते हैं।
और फीचर की बात करने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, आना है अभी setting में। setting में आने के बाद आपको यहाँ पर दिखता होगा इसी डिस्प्ले setting में आकर एकदम नीचे आना है आपको। यहाँ पर देख सकते हैं एकदम लास्ट में साइड की, ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब यहाँ पर हम पावर बटन पर डबल क्लिक करेंगे तो ये कैमरा ऐप ओपन हो रहा है फिलहाल तो। और यहाँ पर हम ओपन ऐप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन को आप यहाँ पर सेलेक्ट करके रख सकते हैं। एग्जाम्पल मैं यहाँ पर कर लूँगा, यूट्यूब को कर लूँगा। तो अब यहाँ पर पावर बटन पर मैं डबल क्लिक करूँगा तो ये यूट्यूब ओपन हो जाता है। इस तरह से आप कोई भी एप्लीकेशन को रख सकते हैं। इसी डिस्प्ले setting में यहाँ पर नीचे आपको एकदम लास्ट में दिखता होगा विजिबिलिटी, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हाई कॉन्ट्रास्ट फॉन्ट्स, आप इस तरह से अपने फॉन्ट्स को हाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हाई कॉन्ट्रास्ट कीबोर्ड, इसको ऑन करके यहाँ पर देख सकते हैं ये चार आपको ये, ये ऑफ रहता तो ये देख सकते हैं अभी फिलहाल तो ऐसे आपको कीबोर्ड मिलता है। इसको ऑन करके आप यहाँ पर देख सकते हैं चार आपको कीबोर्ड्स मिलते हैं। जो कीबोर्ड आपको अच्छा लगे उसको आप यूज़ कर सकते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर दोस्तों रिमोट एनिमेशन, इसको ऑन करेंगे तो अभी देख, देख सकते हैं बैक आता हूँ, ओपन करता हूँ, कितना फास्ट ओपन हो रहा है, कितना फास्ट क्लोज हो रहा है ना। तो यहाँ पर मैं इसको ऑफ करके बताऊंगा एक बार। देख सकते हैं बैक आता हूँ, ओपन करता हूँ तो स्लो ओपन हो रहा है, स्लो क्लोज हो रहा है ना। इस setting को ऑन करके अपने स्मार्टफोन को आप फास्ट कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आएंगे, आपको यहाँ पर आना है नोटिफिकेशन setting में और यहाँ पर ब्रीफ और डिटेल्स है, ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो आपको कोई भी ऐप से नोटिफिकेशन आता है तो आप यहाँ पर ब्रीफ करेंगे तो ऊपर पॉपअप तो आता है नोटिफिकेशन आने के बाद में, लेकिन उस पॉपअप में इतना बताएगा बस कौन से ऐप से आपको नोटिफिकेशन आया है इतना ही बताएगा। आप यहाँ पर डिटेल करेंगे तो कौन से ऐप से आपको नोटिफिकेशन आया है वो भी बताएगा ऊपर, और आपको पूरा मैसेज भी बताएगा। इसके बाद यहाँ पर है <clears throat> एडवांस setting, आपको इस setting में आना है। आने के बाद यहाँ पर है शो नोटिफिकेशन आइकन है, यहाँ पर यहाँ पर आप करेंगे नन करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर ऊपर आपको कुछ भी नहीं बताएगा। आप यहाँ पर करेंगे नंबर ऑफ नोटिफिकेशंस करेंगे तो आपको कितने ऐप से नोटिफिकेशंस आए हैं यहाँ पर आपको क्वांटिटी बताएगा। यहाँ पर आप थ्री मोस्ट रिसेंट करेंगे तो आपको पांच एप्लीकेशन से नोटिफिकेशंस आते हैं, तो यहाँ पर तीन ही ऐप के आइकन्स बताएंगे। आप यहाँ पर ऑल कर लेना दोस्तों, ऑल करेंगे तो जो जो ऐप से आपको नोटिफिकेशंस आए हैं यहाँ पर आपको ऊपर बताएगा। इसके बाद यहाँ पर शो बैटरी परसेंटेज, ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन करके बैटरी परसेंटेज को ऑन करके यूज कर सकते हैं, बैटरी परसेंटेज दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है नोटिफिकेशन हिस्ट्री है, यहाँ पर इसको ऑन करेंगे तो आपको कोई भी ऐप से नोटिफिकेशन वगैरह आते हैं, आपने क्लियर किया तो बाद में आप यहाँ पर आकर देख सकते हैं किस किस ऐप से आपको नोटिफिकेशन आया था, आपने क्या क्या क्लियर किया है यहाँ पर देख सकते हैं। इसी एडवांस setting setting में आने के बाद आपको यहाँ पर दिखता होगा और चलिए नोटिफिकेशन रिमाइंडर्स है, इसको एक बार बीच में क्लिक करके यहाँ से इसको ऑन कर लेना है। यहाँ पर रिमाइंड एवरी है, आप थ्री मिनट्स कर सकते हैं, फाइव मिनट्स कर सकते हैं, टेन मिनट्स कर सकते हैं, फिफ्टीन मिनट्स कर सकते हैं। आपने एग्जांपल मान लीजिए तीन मिनट आपने कर लिया। यहाँ पर select apps to get reminders for, मतलब कौन से ऐप से आपको नोटिफिकेशन आने के बाद में आ, ये जो है ना आ, आपको हर तीन मिनट के बाद में रिमाइंड करना चाहिए, उन एप्लीकेशन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपने सेलेक्ट कर लिया तो उन ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो आपने नहीं देखा तो हर तीन मिनट के बाद आपको रिमाइंड करेगा नोटिफिकेशन आया है बोलकर। बैक आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं और ऐप आइकन बैट्स, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर आप डॉट करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो उस ऐप के ऊपर एक डॉट बताएगा। आप यहाँ पर करेंगे नंबर तो आपको क्वांटिटी बताएगा, कितने आपको मैसेज आए हैं क्वांटिटी में बताएगा। <clears throat> अगले फीचर की बात करने के लिए दोस्तों आपको आना है setting में और एकदम नीचे आना है। यहाँ पर देख सकते हैं अभी एडवांस फीचर आपको इस setting में आना है। यहाँ पर दोस्तों मोशन एंड जेस्टर्स आपको इस setting में आना है। यहाँ पर लिफ्ट टू वेक इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप जैसे फोन को उठाकर हाथ में लेते हैं ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर double tap to turn on screen इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखें फोन को, डबल टैप करेंगे ये ऑन हो जाता है दोस्तों कुछ इस तरह से आपका स्मार्टफोन। और फीचर की बात करने के लिए उसके ठीक नीचे और यहाँ पर है double tap to turn off screen, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको लॉक करके रखना है अपने फोन को, डबल टैप करेंगे लॉक हो जाएगा दोस्तों। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आएंगे और आपको इसी एडवांस फीचर setting में आना है और नीचे आकर मोशन एंड जेस्चर setting में आपको आना है और यहाँ पर keep screen on while viewing इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप जब तक स्क्रीन को देखते रहेंगे आपका स्क्रीन ऑफ नहीं होगा, चाहे आपने एक मिनट क्यों ना रख लिया हो स्क्रीन टाइम आउट। इसके अलावा यहाँ पर है alert when phone picked up, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको कॉल मैसेज आए हैं, आप कहीं भी फोन को रखा था तो जैसे फोन को उठाकर हाथ में लेते हैं तो आपको अलर्ट करेगा, आपको कॉल मैसेज आए हैं आप चेक कर लीजिए बोलकर। इसके बाद यहाँ पर टर्न ओवर टू म्यूट इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको कॉल आता है, आप फ्लिप करेंगे फोन को तो रिंगटोन बजना बंद हो जाएगा, लेकिन कॉल तो आता ही रहेगा। <clears throat> इसके अलावा यहाँ पर है फिंगर सेंसर जेस्टर्स, आपको इसको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करेंगे तो जो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, इस सेंसर से आप मतलब ये फिंगरप्रिंट से आप ये जो नोटिफिकेशन पैनल है ना उसको कंट्रोल कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर आना है setting में, आपको इसी एडवांस फीचर setting में आकर और इस तरह से आना है नीचे। यहाँ पर देख सकते हैं आप वन हैंडेड है, इसको ऑन करेंगे तो ये देख सकते हैं बस इतना करेंगे आप स्क्रीन को ये छोटा हो जाएगा दोस्तों। ये देख सकते हैं कहीं भी यहाँ पर टच करेंगे बड़ा हो जाता है। setting में आकर आपको इसी नीचे आकर यहाँ पर आपको एडवांस फीचर setting में आना है और इस तरह से नीचे आना है। यहाँ पर डुअल मैसेंजर, यहाँ पर आपको जो एप्लीकेशंस दिखेंगे उन एप्लीकेशंस को आप डुअल करके यूज कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए इस तरह से स्लाइड करने के बाद यहाँ पर गूगल सर्च आ रहा है ना, ये नहीं आना चाहिए, इसको निकालना है तो यहाँ पर लॉन्ग टैप करेंगे और यहाँ पर settings पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर है add media page to home screen, इसको ऑफ करेंगे तो अभी देख सकते हैं ये जो गूगल था ना बाजू में वो चला जा चुका है। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में आएंगे, यहाँ पर टॉर्च है आपको पता है, अब ये देख सकते हैं। और यहाँ पर जो टॉर्च बोलकर लिखा है उस पर आप क्लिक करके यहाँ पर इसके लेवल को बढ़ा सकते हैं और थोड़ा रोशनी बढ़ेगी दोस्तों आपके टॉर्च की। अगले फीचर की बात करने के लिए इसी नोटिफिकेशन पैनल में आप यहाँ पर दिखता होगा और इस तरह से सिलेक्ट करेंगे do not disturb है, इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल मैसेज कुछ भी आता है तो आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी नहीं होगा और रिंगटोन भी नहीं बजेगी स्मार्टफोन की। आप मीटिंग में वगैरह रहते हैं तो इसको यूज कर सकते हैं, अदरवाइज इसको मत यूज करना। लॉन्ग टैप करते हैं होम स्क्रीन पर, यहाँ पर आपको दिखता होगा वॉलपेपर एंड स्टाइल, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखता होगा, चलिए यहाँ पर लोड होने तो माय वॉलपेपर्स, आप यहाँ पर जो वॉलपेपर आपको अच्छा लगे वो आप सेलेक्ट करके रख सकते हैं, नहीं तो आप गैलरी पर क्लिक करके अपना खुद का फोटो रख सकते हैं लॉक या होम स्क्रीन पर। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं आप इस पर क्लिक करके जो नोटिफिकेशन पैनल में जो कलर है ना, यहाँ पर इसका कलर और ये देख सकते हैं यहाँ पर ये पैटर्न आप चेंज कर सकते हैं। ये देख सकते हैं अभी फिलहाल आपको जो इस तरह से दिख रहा है ना, इसका पैटर्न आप चेंज कर सकते हैं, जो पैटर्न आपको अच्छा लगे उसको आप यहाँ पर यूज़ कर लेना दोस्तों।
बैक आते हैं, एक और बैक आते हैं। आप यहाँ पर दिखता होगा थीम्स, मतलब यहाँ पर लॉन्ग टैप करेंगे, यहाँ पर आप थीम्स पर क्लिक करके आप यहाँ पर थीम्स वगैरह डाउनलोड करके रख सकते हैं स्टाइलिश वाले। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करके होम स्क्रीन पर setting में आएंगे। setting में आने के बाद यहाँ पर होम स्क्रीन लेआउट है, यहाँ पर आप होम स्क्रीन ओनली करेंगे, अप्लाई करेंगे तो सारे एप्लीकेशंस आपको होम स्क्रीन पर ही मिलेंगे। इस तरह से स्वाइप अप करने के बाद एप्लीकेशंस नहीं आते दोस्तों। और ये सर्च बार है और लॉन्ग टैप करके यहाँ पर हम आएंगे दोस्तों वापस setting में, होम स्क्रीन लेआउट में आकर यहाँ पर हम करेंगे होम एंड ऐप स्क्रीन करेंगे, अप्लाई करेंगे तो अभी देख सकते हैं इस तरह से स्वाइप अप करने के बाद एप्लीकेशंस यहाँ पर आते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करते हैं, यहाँ पर setting पर क्लिक करेंगे और आपके यहाँ पर आना है नीचे, यहाँ पर देख सकते हैं show app screen button on home screen, इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पर एक बटन निकल कर आता है, इस पर आप क्लिक करके एप्लीकेशंस को ओपन कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करके setting में आकर और आपके यहाँ पर आना है इस तरह से नीचे, यहाँ पर देख सकते हैं लॉक होम स्क्रीन लेआउट, इसको ऑन करेंगे तो ये जो होम स्क्रीन वाले एप्लीकेशन है ना इसी जगह लॉक हो जाएंगे, अपने अपने जगह से हिलेंगे ही नहीं। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करेंगे और setting में आएंगे और आपको आना है इस तरह से नीचे, यहाँ पर देख सकते हैं add new apps to home screen, इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो कोई भी नया एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लेते हैं तो यहाँ पर सारे एप्लीकेशन में तो आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर होम स्क्रीन पर आना चाहिए तो उस setting को ऑन कर लेना। लॉन्ग टैप करेंगे दोस्तों अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आएंगे और आपको आना है नीचे हाइड ऐप्स, मतलब यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन को आप हाइड करना चाहे तो कर सकते हैं। एग्जाम्पल कर लेता हूँ, यहाँ पर फेसबुक को आ, मैंने सेलेक्ट कर लिया, डन पर क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पर हम फेसबुक ढूंढे नहीं मिलेगा क्योंकि हमने हाइड किया है। वापस लाने के लिए लॉन्ग टैप करेंगे, होम स्क्रीन पर setting पर क्लिक करेंगे और नीचे आएंगे हाइड ऐप्स पर क्लिक करके उस एप्लीकेशन को माइनस करके यहाँ पर डन पर क्लिक करेंगे तो जो एप्लीकेशन आपने हाइड किया था वो यहाँ पर आ जाएगा। अगले फीचर की बात करने के लिए लॉन्ग टैप करके यहाँ पर आएंगे दोस्तों setting में और आपके यहाँ पर आना है और नीचे यहाँ पर है swipe down for notification panel, ये ऑफ है तो यहाँ से इसको ऑन करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन पैनल निकालना है तो ऊपर से खींचने की जरूरत नहीं दोस्तों, नीचे से बस इतना करेंगे निकल कर आएगा। और अगले फीचर की बात करने के लिए क्या करेंगे, आएंगे भी setting में और आपके यहाँ पर आना है, यहाँ पर देख सकते हैं बैटरी एंड डिवाइस केयर, आपको इस तरह से नीचे आकर आना है इस बैटरी एंड डिवाइस केयर में, यहाँ पर आप ऑप्टिमाइज नाउ करेंगे तो आपका स्मार्टफोन और भी स्पीड चलता है। कभी कभी आपका स्मार्टफोन लैग वगैरह होता है तो इस तरह से इस setting में आकर ऑप्टिमाइज कर लेना। अगले फीचर की बात करने के लिए setting में आकर और आपके यहाँ पर आना है अभी ये देख सकते हैं आप डिजिटल, आप इस setting में आना, आप यहाँ पर आकर कोई भी एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पर हम कर लेंगे, यहाँ पर चलिए स्क्रीन टाइम आप यहाँ पर कर सकते हैं, स्क्रीन टाइम और ऐप टाइमर, ये भी आप कोई भी ऐप को टाइमर के साथ में रख सकते हैं। कोई भी एप्लीकेशन को सेलेक्ट करेंगे तो दो घंटे आप भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आपने दो घंटे सेलेक्ट कर लिया तो उस एप्लीकेशन को आप एक दिन में दो ही घंटे यूज़ कर सकेंगे। अगले फीचर की बात करने के लिए आपके यहाँ पर आना है नीचे, यहाँ पर देख सकते हैं अभी आपको battery and device care setting में आना है और यहाँ पर आपको मेमोरी पर क्लिक कर लेना है और थोड़ा लोड होता है, चेकिंग होता है, चेक होने दो। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं रैम प्लस, मतलब आप यहाँ पर इसमें छः जी बी तक रैम को बढ़ा सकते हैं। आप इस पर क्लिक करके छः जी बी बढ़ाकर आप रिस्टार्ट करेंगे तो छः जी बी रैम आपका बढ़ जाएगा। और फीचर की बात करते हैं, setting में आते हैं दोस्तों, आपके यहाँ पर आना है अभी लॉक स्क्रीन setting में। इस setting में आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं ये स्मार्टफोन लैग हो रहा है दोस्तों। आपको कैसा है बता देना नीचे कमेंट्स में, लैग हो रहा है नहीं हो रहा बता देना नीचे कमेंट्स में। यहाँ पर देख सकते हैं कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, यहाँ पर आप जो भी नाम लिखकर डालेंगे वो नाम हमारा दोस्तों लॉक स्क्रीन पर बताएगा। इसके बाद यहाँ पर और नोटिफिकेशन, मतलब यहाँ पर आप लॉक करके रखें फ़ोन को तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर बस एक आइकन बता देता है इस तरह से उस ऐप का। और यहाँ पर आप करेंगे दोस्तों, आप डिटेल्स करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर पूरा मैसेज ही बताएगा लॉक स्क्रीन पर। इस तरह से आपको जो अच्छा लगे कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर बैक आते हैं, इसी लॉक स्क्रीन setting में आपके यहाँ पर दिखता होगा शॉर्टकट्स, आपको इस setting में आना है। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर आपको दो एप्लीकेशंस दिखते होंगे, एक है यहाँ पर फ़ोन, एक है यहाँ पर कैमरा। अब इसको चेंज कर सकते हैं। एग्जांपल यहाँ पर मैं कर लूँगा लेफ्ट साइड में फ़ोन की जगह मैं कर लूँगा यहाँ पर फेसबुक कर लूँगा और राइट की जगह मैं यहाँ पर कर लूँगा दोस्तों, आपको बताने के लिए कर रहा हूँ जोश ऐप कर लूँगा। तो ये देख सकते हैं ये दो एप्लीकेशन चेंज हो चुके हैं। आपके मनपसंद के एप्लीकेशन आपको जो रखना चाहे रख सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए अब ये जो नॉच में लाइटिंग है ना, ये कैसे सेट करें आपको मैं बताऊंगा। आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर ओपन करना है क्रोम ब्राउजर को। ओपन करके आपको यहाँ पर सर्च करना है रिंग रिंग एपीके। ये देख लीजिए दोस्तों, रिंग रिंग एपीके आपको सर्च कर लेना है। ये देख सकते हैं एप्लीकेशन, तो ये यहाँ पर ये रहा वो, ये देख लीजिए, इसकी स्पेलिंग भी देख लेना आप, यहाँ पर सामने बता रहा हूँ आपको मैं, रिंग रिंग है, आप साथ में एपीके भी सर्च कर लेना, वो आ जाएगा एप्लीकेशन। आपको गूगल प्ले स्टोर में नहीं मिलेगा दोस्तों। ये यूज़ करने से पहले आपको मैं बताऊँ दूँ दोस्तों, ये एप्लीकेशन सिक्योर है या कैसा है पता नहीं दोस्तों, आप अपने रिस्क पर इसको यूज़ करना, क्योंकि ये गूगल प्ले स्टोर में आपको नहीं मिलता है। आप बैंकिंग करते हैं अपने फ़ोन में इंपॉर्टेंट डेटा वगैरह रखते हैं तो इसको मत यूज़ करना, क्योंकि ये तो आपको मैंने बता दिया सिक्योर है या कैसा है पता नहीं, गूगल प्ले स्टोर में तो आपको ये नहीं मिलता है। और आप फिर भी अपने रिस्क पर इसको यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर इसको डाउनलोड करके क्या करना है, ओपन करना है। ओपन करके सारे परमिशंस वगैरह इसको देना है। सारे परमिशन वगैरह आप देंगे तो यहाँ पर ये ऑफ रहता है। यहाँ पर इसको सबसे पहले ऑन करना है, इसको ऑन करेंगे तो ये कंट्रोलर है, इस कंट्रोलर से आप अपने कैमरा के पास लेकर जाना इसको, इस रिंग को। उसके बाद आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर ये होता है दोस्तों, सेगमेंट कलर होता है, ये आपको भी कर लेना है। चलिए यहाँ पर आपको ब्लू कलर सेट करके रखना है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, ब्लू कलर का कोड यहाँ पर हम क्या करेंगे अभी कॉपी करेंगे। कॉपी कर लिया तो आपको अभी इस पर क्लिक करके वही कोड यहाँ पर पेस्ट कर देना है जो आपने कॉपी किया था। पेस्ट कर दिया तो यहाँ पर डन पर आपको क्लिक करके यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करके सिंगल करके यहाँ पर इस पर क्लिक करके प्रीसेट के ऊपर क्लिक करके वही ब्लू कलर यहाँ पर सेट करके रखना है। तो ये देख सकते हैं अभी ये कुछ इस तरह से सेट हो चुका है ब्लू कलर में। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर हम आएंगे अभी setting में और आपके यहाँ पर आना है इस तरह से नीचे। यहाँ पर आपको दिखता होगा ऐप्स, मतलब यहाँ पर आपको सारे एप्लीकेशंस दिखेंगे। कौन से ऐप से नोटिफिकेशन आने के बाद यहाँ पर ऊपर नहीं आना चाहिए उसका नोटिफिकेशन। एग्जांपल यहाँ पर कर लूंगा क्रोम को, क्रोम को ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको दिखता होगा नोटिफिकेशन, यहाँ पर हम करेंगे इसको ऑफ, तो हमको क्रोम से यहाँ पर कोई भी नोटिफिकेशन ही नहीं आएंगे। तो ये थे दोस्तों इसी Samsung Galaxy A13 smartphone के आपको मैंने बता दिया 60 से ज़्यादा tips and tricks hidden features. आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट्स में आप जरूर लिखकर बता देना।